नमस्कार, आप देख रहे हैं INDIA TAK और मैं आपके साथ संजना चौरसिया। तो आज हमारे साथ जुड़े हैं जिला महामंत्री अभिनव कौशिक, जो कि भारतीय जनता पार्टी से हैं। तो सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद बहुत बहुत।
अ, सबसे पहले मेरा ये सवाल रहेगा कि इस बार बीजेपी में ऐसा क्या खास होने वाला है कि जहां अखिलेश यादव और आर आरएलडी की जो पार्टियां हैं वो ये कह रही हैं कि उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत के साथ जीत कर आएगी, तो बीजेपी इस बार नया क्या लाएगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार और माननीय योगी जी ने जो पिछले पाँच सालों में काम किए हैं और जनता का विश्वास जीता है पिछले पाँच सालों में, चाहे वो गुंडाराज ख़त्म किया हो, चाहे वो भ्रष्टाचार पर लगाम लगाई हो, और बहुत सारे काम जनता को छूने के, गरीब किसान तक योजनाएं पहुंचाने का जो काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है, उस जनता को विश्वास के साथ हम दोबारा से मैदान में हैं और पूर्ण विश्वास के साथ कि हमारी पूर्ण बहुमत की सरकार दोबारा बनने जा रही है।
जी जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो इस बार अ, सबने अपना अपना मैनिफेस्टो रखा है, तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इस बार आपके मैनिफेस्टो में क्या खास होगा?
देखिए, मैनिफेस्टो की बात हमने, हमारा भारतीय जनता पार्टी का कोई घोषणा पत्र नहीं होता, हमने संकल्प पत्र नाम दिया है उसे, और वो संकल्प पत्र हमने जनता से राय लेके लगभग प्रदेश के कई लाख लोगों की राय उसमें ली गई है, उस उन सब रायों को इकट्ठा करके वो संकल्प पत्र बनाया गया है, जिसमें किसानों के लिए, खासकर किसानों के लिए माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने किसानों के लिए सिंचाई की बिजली मुफ्त कर दी है उसमें, आगे को सिंचाई किसानों के लिए दूसरी चीज़ गन्ना भुगतान, चौदह दिन के अंदर गन्ना भुगतान की बात हम मुख्यमंत्री हमारे पहले भी कहते आए हैं और प्रयास किया गया है गन्ना भुगतान इस सरकार में, पिछला समाजवादी पार्टी का भी गन्ना भुगतान इस सरकार में किया गया है, तो आगे भी चौदह दिन में किसानों का गन्ना भुगतान किया जाएगा।
जी जी। ओके। जी जी। जी जी। हम्म। जी जी। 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 हम्म। जी जी। हम्म।
और महिलाओं के लिए, जो गरीब महिलाएं हैं हमारी, वो पहले चूल्हे पे रोटी बनाती थी, अब उनकी आंखें खराब होती थी, तो गरीबी दूर करने के लिए उज्ज्वला योजना माननीय मोदी जी ने चलाई थी और हमने उसमें दस करोड़ से अधिक हमने मुफ्त कनेक्शन दे चुके हैं, हमारी सरकार दे चुकी है।
हम्म। जी जी। हम्म। जी। जी जी।
तो उसको आगे बढ़ाते हुए माननीय योगी जी ने दिवाली और होली पर उज्ज्वला योजना का लाभ जिन महिलाओं को मिला है, उन्हें एक एक सिलेंडर साल में दो बार मुफ्त देने का भी हमारी संकल्प पत्र में किया गया है।
जी। हम्म।
साठ वर्ष से अधिक जो उम्र वाली महिलाएं हैं, साठ वर्ष जो एजड महिलाएं हैं, उनके लिए रोडवेज में मुफ्त बस सेवा का हमने संकल्प पत्र में दिया गया है।
जी जी। जी जी। हम्म।
और छात्र छात्राओं के लिए, मेधावी छात्र और छात्राओं के लिए, छात्रों के लिए लैपटॉप और मेधावी छात्राओं के लिए स्कूटी की व्यवस्था सरकार अपने संकल्प पत्र में करा रही है।
जी जी। जी जी। हम्म। जी। जी।
रोजगार की बात जहाँ तक है, पिछले पाँच सालों में साढ़े चार लाख से ज़्यादा सरकारी नौकरियाँ इस सरकार ने दी हैं।
हम्म। अच्छा।
और प्राइवेट सेक्टर की हम बात करें तो दो करोड़ लगभग दो करोड़ लोगों को हमने स्टार्टअप के द्वारा और कहीं ना कहीं रोज़गार से जोड़ा है सरकार ने।
जी जी।
तो आगे रोज़गार के लिए संकल्प पत्र में भारतीय जनता पार्टी के लिए बोला है कि हर परिवार से हम एक रोज़गार देने की व्यवस्था करेंगे। तो ऐसा मज़बूत संकल्प पत्र भारतीय जनता पार्टी ने बनाया और पब्लिक की, जनता की आकांक्षाओं को इकट्ठा करके वो बनाया गया है। तो भारतीय जनता पार्टी गाँव, गरीब, किसान को जोड़कर चलने वाली पार्टी है और उसी को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं।
अच्छा, अभी जैसे कि देखिए चुनाव अभी तो जैसे रुझान आने बाकी हैं, अभी चुनाव हुए भी नहीं हैं, तो वहीं हर पार्टी अपना अपना स्टेटमेंट दे रही है। तो वहीं आपके मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ये कहते हैं कि हम मई जून में भी सर्दी ला देंगे और आने वाली दस तारीख को गर्मी उससे ज़्यादा होगी।
जी।
तो वहीं आरएलडी के नेता जयंत चौधरी ये भी कहते हैं कि सारी चर्बी उतार देंगे कि इतना वोट बैंक में हमें वोट देना। इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है, हमारे मुख्यमंत्री पहले से कहते आए और मुख्यमंत्री क्या, ये तो जो ऋषि मुनि थे पहले उन्होंने भी बोला है कि जब राक्षस इस धरती पे आते थे तो राक्षसों को उनकी भाषा में समझाने के लिए भगवान को भी अवतार लेना पड़ता था।
हम्म। जी जी। जी जी। हम्म। अच्छा।
तो ऐसे ही हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी बोला है, जो जिस भाषा में समझेगा उसे उस भाषा में समझाया जाएगा।
हम्म।
गुंडागर्दी का अधिकार किसी को नहीं है।
जी।
और वो गर्मी वाला बयान कैराना में आपने एक वीडियो देखी होगी, जो कैराना के प्रत्याशी हैं नाहिद हसन जी, उनके ऊपर कई सारे मुकदमे चल रहे हैं।
बताइए। जी जी। जी जी।
लोग जानते हैं कि वो गुंडागर्दी कितनी करते हैं, सबको पता है, एक रजिस्टर्ड गुंडे हैं वो। उनके समर्थकों की एक वीडियो आई कि हम जाट इतने चौबीस हज़ार हैं, हम अस्सी हज़ार हैं, भुस भर देंगे, इस तरीके की बातें वो लोग कर रहे हैं।
अच्छा। हम्म।
और समाजवादी पार्टी का तो जन्म सिद्ध अधिकार है गुंडागर्दी करना।
अच्छा।
तो उस गुंडागर्दी को भगाने के लिए अगर कहीं ना कहीं ताकत का, सरकार प्रशासन का को अपने डंडे का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा तो वो करेंगे।
अच्छा, चलिए जैसे कि अभी आपने बात की, मैं अ, सबसे पहले एक बात करूंगी कि जो हसनपुर की विधानसभा है, यहाँ से महेंद्र खड़गवंशी जी भी हैं, अ, ये आपके हो गए फिरे सिंह जो कि बसपा से हैं, तो वही मुखिया गुजर जो कि अ, अ, समाजवादी पार्टी से हैं, तो उनका ये स्टेटमेंट है कि जो महेंद्र खड़गवंशी जी हैं उन्होंने ना ही कोई काम किया है, सिर्फ और सिर्फ लूटा है इन पाँच सालों में।
जी। जी, ऐसा है, देखिए समाजवादी पार्टी, मैंने अभी बोला, उनका जन्म सिद्ध अधिकार है लूट गुंडागर्दी करना।
बताइए। हम्म।
और मुखिया जो समाजवादी पार्टी के यहाँ प्रत्याशी हैं, उन्होंने पहले दिन जब वो आए यहाँ क्षेत्र में, और पहले दिन ही उन्हों उनका एक स्टेटमेंट ऐसा आया कि उन्होंने सिद्ध कर दिया कि वो समाजवादी के रजिस्टर्ड गुंडे हैं।
जी जी। हम्म। अच्छा।
उन्होंने बयान दिया कि वो लूट कर और विधायक का घर लूट कर घर भर देंगे मुस्लिमों में। इस तरीके के बयान ये अखिलेश यादव भले ही कहते रहें, कितने ही घंटा बजाते रहें कि समाजवादी नई सपा नई हवा, कोई सपा नई नहीं है।
हम्म।
ये सपा वही पुरानी वाली सपा है जिसने ज़मीनों पर कब्जे किए गरीबों के, जिसने गुंडागर्दी इस क्षेत्र में की।
हम्म। अच्छा।
आजम खान को लोग भूले नहीं हैं, यहाँ कमाल अख्तर को लोग नहीं भूले हैं। तो ये मुखिया भी उन्हीं में से एक हैं और पब्लिक उन्हें वोट डालकर जवाब देने वाली है। चौदह तारीख को आप देखना, लोग घरों से निकलेंगे और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट करेंगे और इन गुंडों को वापस जहाँ से आए वहीं भेज देंगे।
आपको भरोसा है?
भरोसा नहीं, पूर्ण विश्वास है।
पूर्ण विश्वास है।
हम पचास हज़ार से ज़्यादा मतों से ये सीट जीतने जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ लड़ाई अब दूसरी बन गई है। यहाँ लड़ाई गुंडागर्दी और सुशासन की तो थी, अब यहाँ लड़ाई लोकल और बाहरी की भी है।
अच्छा।
लोग लोग पसंद कर रहे हैं। हमारे मोदी जी ने नारा दिया है कि लोकल फॉर वोकल, आत्मनिर्भर बनने के लिए।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो जब हम हर हर सामान अपने घर में ढूंढ रहे हैं तो हम विधायक भी अपने घर का चाहते हैं।
हम्म हम्म। जी।
यहाँ की जनता विधायक अपने घर का चाहती है। वो मेरठ और दिल्ली और नोएडा कहीं विधायक को ढूंढने कहाँ जाएंगे?
अच्छा।
तो लोग, लोगों ने तय कर लिया है, मन बना लिया है कि वो भारतीय जनता पार्टी का यहाँ का हसनपुर का विधायक, हसनपुर का रहने वाला विधायक बनाएंगे और भारतीय जनता पार्टी का यहाँ से पचास हज़ार से प्रत्याशी जीतने जा रहा है।
और देखिए एक राम मंदिर का मुद्दा बड़ा है जो हिंदू लोगों के लिए बहुत खास हो चुका है। तो वहीं जो जो जनता है हिंदुओं की, वो ये कहती है कि कुछ मिले ना मिले हमें राम मंदिर मिला है, कुछ मिले ना मिले मथुरा में कृष्ण मंदिर भी बनेगा। तो क्या लगता नहीं है कि जो ये धर्म की जो सियासी पारा हाई हो चुका है, तो ऐसे कैसे देश चलेगा, ऐसे कैसे उत्तर प्रदेश चल सकता है?
देखिए, राम मंदिर जहाँ तक है, राम मंदिर आस्था का प्रतीक है इस पूरे देश के लोगों का, अकेले उत्तर प्रदेश नहीं, पूरे देश के लोगों का आस्था का प्रतीक है।
हम्म। हम्म
और पिछली सरकारों में आप समाजवादी पार्टी की जहाँ तक बात करें तो उनकी सरकारों में सैफई महोत्सव होता था, साढ़े तीन तीन सौ करोड़ रुपए एक जन्मदिन पे खर्च किए जाते थे, नाचने गाने के लिए डांसरें बुलाई जाती थी, वो पब्लिक का पैसा वहाँ यूज़ करते थे।
हम्म। जी। अच्छा।
हमारे मुख्यमंत्री जनता की आस्थाओं को का सम्मान करते हुए वो पैसा राम मंदिर, वो पैसा मथुरा, वो पैसा काशी कॉरिडोर और दिवाली अयोध्या में मनाने में खर्च हुआ है। तो हम जनता की आस्थाओं को बढ़ाने का काम हमारे मुख्यमंत्री जी ने किया है, सम्मान करने का काम किया है और जनता, पूरा देश मुख्यमंत्री जी की सराहना कर रहा है और बाहर के लोग भी, बल्कि विदेशों तक से मुख्यमंत्री की सराहना हो रही है।
अच्छा, तो अगली जो इस बार आ रही है सरकार पूर्ण बहुमत के साथ, और जो पहले तो 350 की बात चल रही थी, अब वो कहते हैं कि 403 भी होगा।
देखिए, ऐसा है, लोग 2019 में गठबंधन हुआ समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी का।
जी। जी जी।
लोगों ने तरह तरह की बातें की कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में 20 सीटें जीतेगी, 15 सीटें जीतेगी, लेकिन हमने चौंसठ सीटें जीती अस्सी में से।
जी जी।
तो ऐसे ही अब की बार भी लोग भले ही कुछ भी बातें करते रहें, विरोधियों को उनके पास मुद्दे नहीं हैं, उनके पास विकास का कोई काम नहीं है बोलने के लिए।
जी।
तो हम इस बार भी साढ़े तीन सौ से अधिक सीटें जीतने जा रहे हैं।
सपा कहती है कि जो बीजेपी है वो सिर्फ और सिर्फ फीते काट रही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
उसका जवाब जनता देगी। और फिर किसानों को सम्मान निधि खाते में पहुंची सीधी, राशन मुफ्त आद, गरीब आदमी के घर तक पहुंचा सीधा।
हम्म।
और इस सरकार ने गरीब आदमी के अंगूठे में ताकत दी है।
जी।
राशन प्रणाली पहली पिछली सरकारों में आप अगर इस क्षेत्र में जाएंगी, यहाँ खाद्य रसद मंत्री कमाल अख्तर होते थे और यहाँ दो दो महीने तीन तीन महीने राशन बंटता नहीं था गाँवों में, गरीब लोग बेचारे परेशान होते थे।
जी। जी।
मुख्यमंत्री जी भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब आई तो उन्होंने गरीब आदमी के अंगूठे में ताकत दी और अब राशन घर घर पहुंचवाया।
हम्म।
कोरोना जैसी बड़ी महामारी में महामारी में जब लोग परेशान थे, रोजगार से परेशान थे, तो उस मुफ्त राशन ने उनका घर बचाने का काम करा है, ज़िंदगी बचाने का काम करा है। तो लोग
मेरा एक मिनट, मेरा आखिरी सवाल ये है कि अभी जैसे कि कर्नाटका में हिजाब को लेकर के बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है और पूरी ही जो सोशल मीडिया से लेकर के नेशनल मीडिया है वो बहुत एक्टिव हो चुकी है, तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो शिक्षा का स्थान है वहाँ शिक्षा या धर्म, इनमें से क्या पहली प्रायोरिटी होगी?
देखिए, ऐसा है, कहीं भी अगर किसी कॉलेज की कोई गाइडलाइन है पहले से और वो उस बच्चे को पता है तो उसे उसका पालन करना चाहिए।
जी।
और जहाँ तक धार्मिक चीज़ों की बात है, इन पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। ये समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, इन लोगों के पास विकास के मुद्दे हैं नहीं, तो वो उस उछाल रहे हैं इन लोगों को, लेकिन ऐसी धार्मिक चीज़ों पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
जी। क्योंकि स्कूल में अल्लाह अकबर और वहीं और जो विद्यार्थी हैं वो भगवा का पट्टा लेकर के घूम रहे हैं, तो शिक्षा के मंदिर में अब ये धर्म की जो सियासी है ये भी चलेगा क्या? तो इस पर क्या असर पड़ेगा आने वाली जनरेशन को?
देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
जी।
और हम क्या हम तो बोल रहे हैं कि विद्यालय जैसी जगह में राजनीति नहीं होनी चाहिए, तो इस चीज़ को उछाल उछालना मेरे हिसाब से गलत है। धार्मिक चीज़ों को धर्म की जगह रखना चाहिए, विद्यालय में शिक्षा के क्षेत्र में ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
तो हिजाब का जो मुद्दा है आपके हिसाब से क्या लग रहा है, इसकी कोई गाइडलाइन होनी चाहिए या हिजाब पहनकर स्कूल में जाना चाहिए?
नहीं, ये अलग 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 जो हमारे शिक्षण संस्थान हैं वो उनकी गाइडलाइन अलग अलग बनी हुई है, हर प्रदेश की गाइडलाइन अलग बनी हुई है, तो हमें उनका पालन करना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
गवर्नमेंट ने जो हमें हमारे लिए नियम बनाए हैं उनका पालन करना चाहिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।